नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि kisan sabha की स्थापना कब हुई और कैसे हुई। दोस्तों, सहजानंद सरस्वती द्वारा बिहार प्रांतीय kisan sabha की स्थापना के साथ उन्नीस सौ उनतीस में बिहार में kisan sabha आंदोलन शुरू हुआ। इसका लक्ष्य जमींदारी के अपने अधिकारों पर हमलों के खिलाफ किसानों के असंतोष को उत्तेजित करना था, जिससे भारतीय किसान आंदोलन को बढ़ावा मिला। किसान आंदोलन समय के साथ मजबूत होता गया और पूरे भारत में फैल गया। दोस्तों, यदि आप इस चैनल पर नए हो तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे आने वाली हर यूजफुल वीडियो आप लोगों तक पहुंच जाए। दोस्तों, अखिल भारतीय kisan sabha को अखिल भारतीय कृषक संगठन के नाम से भी जाना जाता है। यह सहजानंद सरस्वती का भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का किसान मोर्चा है, जिसे 1936 में बनाया गया था। 11 अप्रैल 1936 को सहजानंद सरस्वती ने अखिल भारतीय kisan sabha की स्थापना की। बिहार राज्य kisan sabha आंदोलन का जन्म स्थान था। इस संगठन के सचिव एन जी रंगा थे। अखिल भारतीय kisan sabha किसानों, कृषि श्रमिकों और अन्य ग्रामीण श्रमिकों के लिए एक मंच के रूप में कार्य करती है। दोस्तों, इसके उद्देश्य हम जानते हैं। जमींदारी को हटाना और बिना किसी कीमत के कृषि और अन्य ग्रामीण श्रमिकों को भूमि हस्तांतरित करना, ग्रामीण लोगों के जीवन स्तर को ऊपर उठाना और कृषि और उद्योगों को विकसित करना, कृषि और अन्य ग्रामीण श्रमिकों के शोषण को रोकना, ये इस kisan sabha का उद्देश्य है।